Hello friends, welcome to tutor Mantra training. इस tutorial में आप जानेंगे कि फाइनल कट प्रो में Basic Motion Key Framing किस प्रकार की जाती है, जिसके अंतर्गत हम आपको स्केल करना, सेंटर पॉइंट का मूवमेंट करना और क्रॉपिंग बताएंगे। कि जो हम लोग काम करते हैं तो हमारा जो फ्रेम साइज होता है ये 720 और ये 576 का होता है, ठीक है। जब हम डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पर 720 576 ये काम करता है। जो भी काम किया पूरे फ्रेम पे काम करते थे। अब हमारा जो पहला स्टेप है, हम उस फ्रेम में पूरे फ्रेम को मॉडिफाई करेंगे, मतलब छोटा करेंगे, बड़ा करेंगे, रोटेट करेंगे, क्रॉप करेंगे। अब उसमें हम छोटा बड़ा करेंगे, लेकिन छोटा बड़ा करके वीडियो में क्या है, छोटा बड़ा आप जैसे प्रिंट मीडिया में कोई काम करते तो एक बार छोटा करते तो पूरी में छोटी रहती है। हमारे यहाँ क्या है कि छोटी होने के साथ साथ वो बड़ी भी होती है, मूव करती है। मूवमेंट करने के लिए हम लोग जो है की फ्रेमिंग यूज करना पड़ता है। की फ्रेमिंग लगाने के लिए हम लोगों को अभी जैसे ये फ्रेम है, ये यहाँ पे है, ठीक, हमने यहाँ लगा लिया। मैं ऑडियो पहले हटा देते क्योंकि डिस्टर्ब करेगा बार बार। जब हम इस पर डबल क्लिक करते हैं, डबल क्लिक करने के साथ ही ये वाली क्लिप जो है ना आपके व्यूअर में ओपन हो जाती है। व्यूअर में हमें एक टैब मिलता है, मोशन टैब, ये है। जैसे हम मोशन टैब खोलते हैं तो इस वीडियो से, इस फ्रेम से संबंधित कई सारी सेटिंग हमको यहाँ पर मिलती हैं, जिसमें सबसे पहला है सेटिंग है स्केल, मतलब इस फ्रेम को छोटा और बड़ा करना। अभी इसकी वैल्यू है 100, हम इसकी वैल्यू कर देते हैं 50। देखिए ये फ्रेम का साइज छोटा हो गया, देख रहे हैं, ठीक है, छोटा हुआ। लेकिन अब हमारे साथ मौका ये नहीं है कि इसको छोटा हो गया, अब हमारे साथ प्रॉब्लम ये है, हम ये चाहते हैं कि ये धीरे धीरे छोटा हो या धीरे धीरे बड़ा हो। उसके लिए हम लोग लगाते हैं की फ्रेम। की फ्रेम लगाने के लिए हमारे पास देखिए इस स्केल ट्रैक के सामने यहाँ पर एक की फ्रेम जनरेट करने का ऑप्शन है। हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, insert and delete key frame का ऑप्शन है और क्लिक किया तो यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक की फ्रेम जनरेट हो गया। उसके अलावा अब हम आगे चलते हैं, कुछ समय आगे गए, यहाँ पर एक और इंसर्ट कर दिया। अब आपके दो की फ्रेम लग गए। प्रीवियस की फ्रेम पे जाने के लिए हम इस बटन पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट की फ्रेम पे जाने के लिए हम लोग इसका बटन का यूज करते हैं। अब देखिए दोनों की फ्रेम की वैल्यू सेम है। यदि हम किसी एक की फ्रेम की वैल्यू को चेंज कर देते हैं, जैसे हमने इसकी वैल्यू कर दी 50, लेकिन जब वैल्यू चेंज कर रहे होंगे तो प्ले हेड उसी की फ्रेम पे होना चाहिए जिस की फ्रेम की आप वैल्यू चेंज कर रहे हैं। हो गया। अब आप इसको प्ले करके देखिए।
ठीक, अब क्या हुआ, यहाँ पर इसकी वैल्यू आपने 100 दिया हुआ है और नेक्स्ट की फ्रेम की वैल्यू आपने दिया 50। तो अब यहाँ से 100 है और यहाँ 50 है, दोनों बीच की फ्रेम के बीच की जो वैल्यू है ना वो चेंज हो रही है। इसे हम लोग की फ्रेम बोलते हैं। जब तक आप अगला की फ्रेम लगा करके इसकी वैल्यू में परिवर्तन नहीं करेंगे तब तक ये फ्रेम ऐसे ही चलता रहेगा। हमने एक सेकंड आगे की फ्रेम किया, उसको कंट्रोल के किया। इसका शॉर्टकट कमांड की फ्रेम लगाने का है कंट्रोल के। जब कर्सर आपके की फ्रेम सीध में होता तो ये जो है ना फिल दिखाता है, और जब सीध में नहीं होता तो ये ब्लैंक दिखाता है। फिल होने का मतलब आपका जो प्लेहेड है ना की फ्रेम पे है। अब आप इसमें इंसर्ट लगा नहीं सकते, इस पर आप दोबारा क्लिक कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। यदि आप ब्लैंक एरिया पे लगाएं, क्लिक करेंगे तो नया बन जाएगा, यदि ऑलरेडी लगा हुआ है तो उस पर की फ्रेम डिलीट हो जाएगा। हमने यहाँ से यहाँ तक के बीच में कोई वैल्यू चेंज नहीं किया है। हमने आगे गए, यहाँ पर फिर एक की फ्रेम जनरेट किया और इसकी वैल्यू कर दी 25। अब आप देखिए इसमें क्या अंतर आ रहा है। की फ्रेम लगाया, वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं किया, आगे और आगे कर्सर रखा। अब ये सेकंड, आप सेकंड वाइज भी कर सकते हैं। शिफ्ट के साथ राइट एरो लेंगे तो एक सेकंड मूव करेगा, दो करेंगे दो सेकंड मूव करेगा। ठीक है, हमने यहाँ इसको की फ्रेम लगाया और इसकी वैल्यू कर दी 100। अब आप देखिए इसमें क्या अंतर आ रहा है। ये देखिए धीरे धीरे छोटा हो रहा है। फिर जहाँ हमने कोई वैल्यू नहीं चेंज, वहाँ कोई चेंज नहीं, फिर आया, फिर रुका, फिर वापस आ गया। मामला समझ में आया क्या है?
बिल्कुल समझ आ गया भैया। ये फ्लैश में भी होता है किसी टेक्स्ट को छोटा मोटा करने के लिए, एनिमेट करने के लिए।
यदि आपने फ्लैश पे काम किया तो आपके लिए इजी रहेगा।
हाँ फ्लैश फ्लैश कर रखा है बढ़िया।
सारे की फ्रेम जितने भी एनिमेटेड फिल्में बनती सब की फ्रेम पे ही बनती। Everything, camera movement, subject movement, frame movement, rotation, speed, सब की फ्रेम पे ही बेस्ड होता है। की फ्रेम और वैल्यू और ड्यूरेशन।
वैल्यू वैल्यू तो यही हो इसकी, और ड्यूरेशन ये है।
वैल्यू ये है, ड्यूरेशन ये वैल्यू है, ये ड्यूरेशन है।
ये पूरे शॉर्ट की ड्यूरेशन है भैया।
नहीं, जितनी आपके सामने जितनी टाइमलाइन पर रखोगे उसका एरिया आएगा ना। ये ये जितना हाईलाइट हो रहा है ना, इतनी ये क्लिप है।
हाँ। अच्छा, इतनी ही क्लिप है ना?
हाँ, तो ये दिखाएगा ना यहाँ पर कि
कोई अगर 20 मिनट की है तो ये उतनी दिखा देगा।
तो 20 मिनट दिखाएगा। इसको आप छोटा कमांड माइनस से छोटा, कमांड प्लस से बड़ा कर सकते हो। आप अपने अनुसार इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसको आप विंडो बढ़ा भी सकते हैं अपने अनुसार, आवश्यकता पड़े तो।
बिल्कुल।
ठीक है, यदि किसी एक की फ्रेम को डिलीट करना तो आप यहाँ इसको प्रीवियस पे ले जाएं, उस की फ्रेम के सामने रखें और डिलीट कर दें, वो डिलीट हो जाएगा। एक साथ डिलीट करना तो आज पे क्लिक करें, सारे एक साथ डिलीट हो जाएंगे।
ठीक।
अब हम आपको बताते हैं की फ्रेम जनरेट करने का शॉर्टकट।
जी।
यदि आपको की फ्रेम शॉर्टकट जनरेट करना तो आप कंट्रोल के प्रेस करिए, तो जिस सीध में आपका प्ले हेड होगा उस सीध में यहाँ सारे वैल्यूज़ में की फ्रेम लग जाएगा।
जी।
Opacity, drop shadow, motion blur, इन चारों को छोड़ करके इन तीन चीज़ों में की फ्रेम लग जाता है, basic motion, crop and distort.
जी। जी।
अभी हम Basic Motion पे ही काम करेंगे। इसके अलावा शिफ्ट के साथ एरो लगाया, एक सेकेंड, कंट्रोल के, नेक्स्ट की फ्रेम जनरेट किया। अब इसकी वैल्यू आप चेंज करिए, आप इसकी वैल्यू चेंज करिए 50%, और आप चाहते हैं इस 50% के साथ इसे रोटेट भी करना है तो आप रोटेशन वैल्यू 0, इसको आप 30 कर दीजिए।
हाँ।
तो अब ये क्या इस बीच में रोटेट भी करेगा और, और स्केल भी करेगा। आगे चल के आप कंट्रोल के करिए, आप चाहते हैं हम केवल ये रोटेशन सही हो जाए, की फ्रेम इस चीज़ में रखें और 0 कर दें, वैल्यू वही रहेगी और ये चेंज हो जाएगा।
ये कंट्रोल केयर से एक बराबर की दूरी ले रहा है या आप आप आइडिया से कर रहे हैं?
ये दूरी तो आपको तय करनी है, कंट्रोल कैसे तो की फ्रेम लगता है, दूरी आप करेंगे।
अच्छा अच्छा, दूरी आप ले रहे हैं खुद।
सबसे बढ़िया होता है शिफ्ट के साथ एरो करें एक सेकेंड, दो बार प्रेस दो सेकेंड, या एक सेकेंड पे वैल्यू करें या दो सेकेंड पे, ठीक है।
ठीक ठीक ठीक।
यदि आप फिर कंट्रोल के करना चाहते हैं फिर कंट्रोल के करें। आप किसी वैल्यू को चेंज करना चाहते हैं, अब इसकी वैल्यू को हमने कर दिया 25, ओके हो गया।
बिल्कुल।
आज समझ में आ गया कहाँ क्या लगाना।
बिल्कुल बिल्कुल।
आगे जाएं। अब अगला ऑप्शन है सेंटर पॉइंट का, ये दोनों समझ में आ गए।
हाँ। जी जी।
अगला हमने क्या कि कंट्रोल यहाँ कराया, कंट्रोल के। अब हमको सेंटर क्या होता है, इसकी पोजीशन होती है, ये सेंटर पॉइंट है, ये जहाँ होगा ये उसी मूव करेगा। हमने क्या किया, इस पॉइंट को यहाँ क्लिक किया, यहाँ देखिए रेड एंगल मिल, रेड प्लस मिल गया, इसको हमने उठा के यहाँ रख दिया या हमने यहाँ रख दिया,
हाँ।
ठीक है,
वहाँ से यहाँ तक बढ़ गया।
यहाँ आया। इसी तरह यहाँ पर चार ट्रैक लगा देते हैं और चारों का साइज छोटा करते हैं और चारों की पोजीशन, एक किधर पोजीशन, एक किधर, एक किधर, चारों पोजीशन लगा देते हैं और काम।
हाँ।
अब इसी को हम चार जगह बांटना चाहें तो इसकी एक डुप्लीकेट लेयर बनाएं। अब एक एक लेयर को सेलेक्ट करें। हमने इसको सेलेक्ट किया, यहाँ गए, इसको प्लस प्लस पे सेलेक्ट किया, यहाँ क्लिक कर दिया, इस पर क्लिक किया, प्लस को चुनाव किया, इधर कर दिया, अगले ऊपर वाले सेलेक्ट किया, क्लिक किया, इसको इधर। अब ये सारी एक साथ मूव करेंगी सारी क्लिप।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तीनों चीज़ें समझ में आई क्या ट्रैक है? इस लेयर में सेंटर पोजीशन चेंज, ये रोटेशन के लिए है और ये स्केल के लिए। यदि हम चाहें तो मिनिमली करना चाहें इसको स्केल वगैरह यहाँ के बजाय, तो आप यहाँ कैनवास से भी इस कॉर्नर को पकड़ करके छोटा बड़ा कर सकते हो, रोटेट भी कर सकते हो, पोजीशन भी कर सकते हो, सब कुछ ये कि मिनिमली भी कर सकते हो।
मैनुअल भी हो सकता
ठीक है। एंकर पॉइंट क्या है, तो हमने छोटा कर लिया। यदि हम इस पोजीशन में इसको हम रोटेट करते हैं तो देखिए ये सेंटर पॉइंट से रोटेट होता है।
जी जी।
ठीक है। यदि हम चाहते हैं ये यहाँ से रोटेट ना हो करके यहाँ से रोटेट हो, तो इसके लिए हमें यह एंकर पॉइंट चेंज करना पड़ेगा। सामान्य तौर पर एंकर पॉइंट हमें दिखाई नहीं पड़ता है, इसके लिए हमें इन फील्ड्स में कोई ना कोई वैल्यू फिल करते हैं तो हमें एंकर पॉइंट दिखाई पड़ते हैं। देखिए ये वैल्यू आ गई। यहाँ पर एक पर्सपेक्टिव टूल होता है, ये है ना, ये जहाँ से आपको करना हो।
जी भैया।
पर्सपेक्टिव टूल सेलेक्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप सीधे एरो सेलेक्ट करिए, यहाँ पर लेके जाएंगे तो पर्सपेक्टिव टूल ऑटोमेटिक मिल जाएगा।
ठीक।
इसको यदि हम यहाँ पे रख लेते हैं, यहाँ पे रखा, और अब आप रोटेट करिए,
हाँ। ठीक।
आया समझ में एंकर पॉइंट?
बिल्कुल।
तो जहाँ जहाँ वो एंकर पॉइंट होगा, और यदि आपको सेंटर चाहिए तो इसकी वैल्यू को जीरो कर दो, ऑटोमेटिक जीरो हो जाएगा।
हाँ। ठीक।
अब आप रोटेट करेंगे तो ये सेंटर से रोटेट होगा।
बिल्कुल ठीक।
ठीक है जी, आया कुछ? ये देखना, हमने ये बताया, यदि आप कुछ नहीं करना है तो आप यहाँ पर्सपेक्टिव टूल लेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आएगा। अब इसको आप जहाँ रखेंगे, हम यहाँ रख देंगे तो ये यहाँ से रोटेट होना शुरू हो जाएगा।
ठीक।
ये कोरल ड्रा में शायद है,
है बिल्कुल। और जो इससे बाहर फोटोशॉप में भी है, इससे बाहर निकल जाएगा वो आने का नहीं स्क्रीन में।
हाँ, स्कीम तो ये भी नहीं आएगा,
नहीं, इतन, जो इससे बाहर निकलेगा वो तो दिखने का ही नहीं ना।
नहीं ना, इससे बाहर निकल जाएगा तो दिखेगा नहीं।
हाँ, जो इसके अंदर है वो दिखेगा।
ठीक है, तो ये आपका हो गया एंकर पॉइंट। अगला है हमारे पास cropping, left, right, top and bottom, और ये एस फेदर जिससे आप परिचित होंगे। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि अभी तक आप स्टैटिक काटते थे, अब ये मूवमेंट में भी कटेगा, मतलब कटता हुआ दिखेगा तुम्हें, और वो की फ्रेमिंग के द्वारा।
अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
कैसे? हमने यहाँ पर कहे, यहाँ पर लगा लिया, कंट्रोल के किया, कंट्रोल के किया, यहाँ की फ्रेमिंग लग गई।
जी भैया।
एक सेकंड आगे गए, फिर कंट्रोल के लगा लिया, हमने लेफ्ट से काट दिया दस, दस पच्चीस, फिर एक सेकंड आगे गए, फिर कंट्रोल के किया, हमने राइट से काट लिया, फिर एक सेकंड आगे गए, कंट्रोल के किया, टॉप से काट लिया जितना आपको चाहिए, फिर एक सेकंड आगे गया, फिर कंट्रोल के किया, बॉटम से कर लिया। अब आप इसको प्ले करके देख लीजिए, लेफ्ट कटा, राइट कटा, बॉटम किया। अब मूवमेंट होता हुआ दिख रहा, दिख रहा ना?
हाँ बिल्कुल।
ये चीज़ आपको उसमें नहीं, फोटोशॉप कोरल हम नहीं कर सकते, आप एक साथ कर सकते हैं, लेकिन मूवमेंट, हमें तो मूवमेंट करना है।
मूवमेंट मूवमेंट जैसी मूवमेंट जैसी चीज़ नहीं है उसके अंदर।
ठीक, ये बात समझ में आई?
बिल्कुल आ गई।
यदि आप एक साथ करना है तो कंट्रोल के करिए, चारों वैल्यूज को आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो जितना, जितनी देर आपको रोकना है रोकिए, फिर वापस लेना है, फिर कंट्रोल के करिए, उनकी वैल्यू कर दीजिए जीरो और ओके वापस। अब इनके साथ हमने अब ऊपर का कोई वैल्यू नहीं लगाया, सेट किया, तो यदि हम इसमें चाहें तो हम इसकी रोटेशन कर सकते हैं। अब इस की फ्रेम पर हमने केवल इस की फ्रेम पर वैल्यू की किया तो, तो ये अब यहाँ पर ध्यान ये देना है, यदि आपको रोटेशन यहाँ के बाद यहाँ तक कंटिन्यू चाहिए तो आपको इसकी वैल्यू, आगे की वैल्यू, सारी वैल्यू सेम रखनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर वैल्यू तो आपने छप, जैसे यहाँ पर हमने इसकी वैल्यू कर दिया है माइनस सिक्सटी, ठीक है, और यहाँ की वैल्यू है आपकी जीरो और पिछले की, की वैल्यू है जीरो, तो यहाँ तक तो ठीक है।
हाँ। जी जी। जी।
इसके बाद ये जाएगा सिक्सटी पे और फिर वापस जीरो पर आ जाएगा।
बिल्कुल।
यदि आपको अगला भी की फ्रेम चाहिए तो उसका एक तरीका होता है कि आप इसकी वैल्यू कॉपी कर लीजिए, अगले की फ्रेम पे जाइए, उसको पेस्ट कर दीजिए, जहाँ पे जाए उस वैल्यू के सीध में हर की फ्रेम पे जा करके उस वैल्यू को पेस्ट कर दीजिए, तो आपका वो एंगल बना रहेगा। लास्ट में फिर आपको वापस चाहिए तो इसको जीरो कर दीजिए, तो सबके साथ ये की फ्रेमिंग जो है Video editing की सबसे कॉम्प्लिकेटेड काम और सबसे इजी और सबसे क्रिएटिव काम इसी से होता है। चाहे वह फिल्टर लगाना हो, चाहे आपको लेयरिंग कर मिक्सिंग करनी हो, या की फ्रेमिंग करनी हो, चाहे टेस्ट एनिमेशन हो, एवरीथिंग जितना आपको स्क्रीन पे मूवमेंट दिखता है कंटेंट के अलावा, फ्रेमिंग में two window, three window, four window जो भी मूवमेंट के साथ बनानी है तो वो जितना भी मूव होता है, जैसे टेस्ट को मूव करके लाना वो इसी से हो जाएगा। कोई वीडियो आपको स्क्रीन से छोटा बड़ा लेके आना वो इससे हो जाएगा, साइड से लेके आना वो इससे हो जाएगा। सब जो जितना कुछ भी आपको स्क्रीन पे मूवमेंट होता दिखाई पड़ा है वो सारा कुछ आपको मोशन के थ्रू ही होगा, जिसमें की फ्रेम का हम लोग यूटिलाइजेशन करते हैं। Okay,
बिल्कुल।
thank you for watching.